यकिनन ये बाइक आपकी ड्रीम्स को कम्प्रीट करेगी और आपकी फैमली में एक नई कुशिया लेके आए ब्रैंड न्यू गाड़ी भी आप लेके जा सकते हैं सर्फ और सर्फ आठ से दस ज़ार पर डाउन्ट देके रेडियोन बाइक के साथ राइडर को पाँच साल के लिए फिरी सर्फ दी जाती है आपका कीमती समय निकाल के मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका आईए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को । अमस्षकर एक बार आप सभी का वीडियो में आज मैं आपको हमारे इस नई वीडियो में जो हमारा कम्यूटर सेग्मेंट का एक सबसे सकस्वल ब्रैंड है सबसे सब्से प्रोड़क्ट है जिसका नाम है TVS Radeon आज मैं आपको इसके बारे में इससे कुछ खासियत कुछ फीचर्स बताऊंगा ताकि जो भी हमारे कस्तमर्स हैं जो कि मारकिट में अच्छा प्रोड़क्ट देख रहे एक कॉम्पेटिटीव प्रोड़क्ट देख रहे अपनी जरूरत के हिसाब से इकनौमी के हिसाब से और अपने बज़ट के हिसाब से वो इस गाड़ी को चूज कर सके तो शुरुबात करते हैं आपकी हम यहां से हमारे टीवेस रेडियोन प्रोड़क्ट से अभी मैं आपके सामने जो मॉडल दिखा रहा हूं यह हमारा टीवेस रेडियोन का ड्रॉल टोन ड्रम ब्रेक का एडिशन है इसको टीवेस जो एकी मोटर्स ने 2021 में लॉंच किया था इ आपका जो सिंगल कलर के अंदर गाड़ी आती है वह पहले से अवैलेबल है तो इसके अंदर थोड़ा सा आपको जो है कि एक कस्टमर को एक राइडर को एक अच्छा फील मिलता है कि डॉल टोन गाड़ी चलाने का उसको एक एक्स्प्रियस मिलता है साथ में कमपनी ने इसक बाकि अपन जो में और आपका जो है फोड़ा भूत सन्दर और आकशक बनाता है को दार बाकि इस गाड़ी के अंदर आपका जो है 110 cc का engine है हमारा Duralife engine जो कि आपकी गाड़ी को performance के साथ साथ उसमें एवरेज जो फ्यूल एवरेज आपको चाहिए होता है वह आपको इस गाड़ी के अंदर प्रॉपर प्रवाइड होती है इसमें जो टायर्स हम यूज करते है इसमें आपका 18 इंचिस का वील है और इसके अंदर हम लोग रेमोरा टायर यूज करते है ताकि आपको एक अच्छ आपको इस गाड़ी के साथ बिलती है जब गाड़ी को राइट करते है एस पर दी और नॉम्स ऑफ बीएस पोर और बीएस सिक सगरें बाहत करूं तो बीएसिक सापका वाइडि आपका जो है कि यह मॉडल एस समय आपके सामने इसमें डेलाइट रनिंग लैंप आपका जो ह आपके साथ है जो हम आरा एलेटी बेस्टे लेलेड राइट होता है आपका यह कंदर कांपनी ने रखा हुए अल्यडी है अगर आप हैड्लम जो है वह आपकी कर्विनिंट के साब है अगर आप हैड्लम चाहते जलाना तो फिक्श दिया हुआ है है अग्वेट यह एल्वे लाइप इंजन जो कि आपको परफोर्मेंस साथ साथ में एक अच्छा माइलेज ही परदान करता है जो लोग राइडर चलाते हैं उनके मुताबिक इसका जो माइलेज सटक पर उनको मिलता है वह एराउंड सेवन्टी किलोमेटर पर लीटर कास का मैलेज गाड़ी बड़े से निकाल लेती है दूसरा इसके बात करूं गाड़ी के फीचर से खुफसूरती की तो इसमें टीवियस मोटर ने आपको जो स्पीडोमेटर कंसोल दिया हुआ है यह आपका दो हिस्सों के अंदर डिवाइडेड है रैसा कि हमारे फॉर्वीलर ब्रैंड यानि कार के अंदर अंदर हमारा आता है इसमें राइडर्स को सेग्मेंट अलग अलग दिखाई देगा तो इसको एक अपना जो भी और एक नॉलिज है उसको प्रॉपर अपने दोनों तरफ मिलता है इसमें एक तरफ स्पीड है एक तरफ फ्यूल गेज है आपका ही सब चीज़े रहती है आप गाड़ी का साइड अगर और रहता है तो यहां पर आपको स्पीडो मीटर पे एक रैड कलर का इंडिकेटर शोगा सेफटी इंडिकेटर है आपका यह जो की रैडर को सेफटी में राइट करने के लिए बता रहा है आपको जब आप इसका साइड इस्टेंड लिफ्ट कर द दिया हुए अगर आपको गाड़ी में साइड स्टेंड जो है कि वो नीचे है डाउन है आपका और अप गाड़ी को चलाना चाहते है तो यह गाड़ी आपका गेर पर डालते ही बंद हो जाएगी यानि गाड़ी आगे नहीं चलेगी और सामने आपको छो करेगा कि यहां प आपको अलुमीनियम के दिये गें जो कि हमारा टीवी एस अपाचे का एक बहुत फेमस जो एक इसाइन है हमारे टीवेस अपाचे बाइक आता है उसके अंदर आपके लिवर इस तरह कहते हैं जो राइडर को गुटनों के दर्द से बचाता है जब राइडर राइड करते है बार-बार उने गुटने आपके काउल पर टकराते हैं तो उनको पेन फील होता है तो यह रबर का थायरे जो है यह आपके गुटनों को अराम देगा ताकि आप एक अच्छी राइड कर सके और उसका एंजॉय कर सके साथ में इसके अंदर आपका जो है इस्टील की हमने एक स्टील का है पीछे आपको करियर दिया हुआ है यह भी आपका स्टील का है सांत में एक हुग दिया हुआ है यह भी आपका स्टील का है यह सब चीजे एक राइडर की फैसिलिटी के लिए कंपनी ने इसमें एड़ाउन की है आम तोर पे अगर हम लोग अपनी बाइक को किसी अपने बिद्नस के अंदर यूज करना चाहते हैं और हमारे पास केरी करने के लिए लगेज है तो हम इस बाइक में उनको आसानी से लोड कर सकते हैं हमारे पास कोई बैग है तो हम यहां पर उस बैग को टांग सकते हैं जो हमारे एजेक्टिक फ्लास के लोग है अपना बैग कोई करते हैं तो यहां पर साइड बैग टांग सकते हैं कुछ लोग हमारे जो इस बैग को बिजनस में यूज करते हैं कई उनका कीजी तरह का वर्क है तो वो यहां पर अपना वो वर्क कर सकते हैं जिसे बहुत से लोग जो दूद बेशते हैं तो वो बोग अपना दूद का डिपभा यहां पे आराम से टांग सकतेroid अपाट डेट पीछे करियर है लंबा ताकि आप यहां पर कुछ अपना बैगे हैं या आप कोई आउट आपने किसी लॉंग रैट पर जाना चाहते हैं कुछ समाने तो आपर आप एजली बान सकते हैं इस लंबे करियर से आपकी जो बैक लाइट है वो तूटेगी नहीं और वो सेफ रहेगी यह इसकी खासियत है जो हमने इसके अंदर स्टील के लंबा केरियर दिया वाया आपको और बाकि इसके लावा आपका जो है यह एडेस्टेबल शोकर है इसके अंदर मजबूत शोकर है काफी है यह आपको हर तरह की सतय पर एक अच्छा फील देंगे चाहे आप एक सड़क पर राइट कर रहे हैं सिटी के अंदर चाहे आप किसी रूरल एरिया में राइट कर रहे हैं जहां पर सड़के ठीक नहीं है रोड्स अच्छे नहीं है गड़े हैं तो वहाँ पर भी आपको यह अच्छा कमफर्ट देंगे यह इस्पेशली यह जो आपकी आपकी शॉकर है एड़ेस्टेबल शॉकर होते हैं आपकी यह एक खासेत है इस गाड़ी की इसमें और भी चीज़े जो टीवेस्ट मोटर समय से सेफ्टी के हिसाब से दिया हुआ है आपका जो यह अप देख रहे है यह पूरा कवर है जो आपकी चेन को गंदगी से यह बिसिकली उस कंडिशन के लिए होता है जब हमारे बहुत से जो राइडर है वो सेंडिल्स में गाड़ी चलाते हैं यानि शूज नहीं पहनते पैर में या कोई अपने स्लीपर्स पहन के गाड़ी चला रहा है तो उस केस में जब इंजन हीट होता है और वो गेर्स को आड़ी के अंदर बहुत ख्याल रखा है ताकि हमारे राइडर को किसी भी तरही कोई प्रॉल्म ना आए इसके अलावा सबसे जो मेजर इसका अट्रेक्शन है वो है इसकी बहुत लंबी सीट यह जो सीट आप देख रहे हैं यह बहुत लंबी है आम तोर पर जितनी बाइक आपने देखी होगी उसकी सीट की लेंथ होती है वो यहां पर आके खतम हो जाती है टैंक के ऊपर तक नहीं जाती है यहां पर जो सीट की लेंथ है वो टैंक के ऊपर तक रखी हुई है ताकि अगर राइडर की फैमिली है हस्बेंड वाइफ दो बच्चे है और कोई अगर आगे बच्चा बैठा हुआ है तो एजली लंबी सीट के साफ से अपने आपको कमफर्ट फील करें तो यह इसका एक खास फीचर है लंबी सीट इस गाड़ी के साथ में आपका बाकी इसके अलावा अगर आप इस तरह देखे तो यहां पर आपको स्टील का जो एकी सैलेंसर मफलर है आपका जो कि प्योर स्टील का है चमकदार सुन्दर राइडर को अच्छा फील होता है यह पूरा सैलेंसर कवर है जो की स्टार्टिंग से लेकर एंड तक लगा हुआ है तो यह एक काफी लोग भी आपको नोटिस करते हैं तो यह सारी चीजें हमने इस बाइक के अंदर दिया हुआ है औल्दो इस बाइक में एक और खास्यत है वो यह कि टीवी एस मोटर्स की तरफ से रेडियोन बाइक के साथ राइडर को पांच साल के लिए फिरी सर्विस दी जाती है आम तोर कोई बी टुबलर प्रैंट करीते हैं तो उसमें आपको सर्विस केवल एक साल के लिए मिलता है इस गारी के साथ आपको सर्विस फाइब कीम इंजन उयल के पैसे आपको पे करने होता है तो इन सब तीज़ों के साथ TV Stradion तयार है आपके जिंदगी में आने के लिए आप अपने ड्रीम्स को पूरा करें इस बाइक के साथ यकिनन ये बाइक आपकी ड्रीम्स को कंप्लीट करेगी और आपकी फैमिली में एक नई कुछिया लेके आई बसे तो मैंने आपको गाड़ी के बारे में आपका पूरा डिटेल दे दिया है जो आपकी जानकारी के लिए बहुत ही ज़रूरी है इसके अलावा मैं एक आपको इसके कॉम्पूटिशन के बारे ही बताना चाहता हूँ मार्केट में कम्यूटर सेग्मेंट के अंदर और भी बाइक आती है जो की आपको लबबग इसी तरह का कोई ना कोई बैनेफिट आपको देगी पर हमारा टीवे स्रेडियोन उनसे क्यों बहतर है यह मैं आपको बताना चाहता हूँ इसके मेजरली जो कॉम्पूटिशन है उसमें आपका T.V. Hero के स्प्लेंटर वाइक आती है स्प्लेंटर प्लस और आपका बजाज की प्लातिना यह दो वासित कंपूटिशन में आती है गाड़ी आपना लेकिन अगर मैं प्राइस की बात करू, तो Hero Splender के प्राइस कही ज़्यादा है और इंजन छोटा है रेडियोन आपका 110cc के इंजन में आता है, जबकि आपका Hero Splender Plus जो गारी आती है, वो आपका 100cc में आती है और प्राइस भी अलमस्स उसका 83-84,000 के आसपास है, जबकि TWS Radeon का जो अंड़र प्राइस है, वो only 73,700 है, अगर ने बेस मोडल जो शुरुबात करता हो, तो दूसरा इसके अलावा, ये बाइक्स जो है, प्लैटिना या एरोस प्लैंडर प्लास, ये आपका 160 के सेगमेंट मे आता है, अगर आप इसमें उपर सेगमेंट में जाना चाहते हैं, जैसे प्लैटिना के और सेगमेंट भी आते हैं उपर के, तो फिर उसके अंदर आपको माइलेस से कमपरमाइस करना पड़ेगी, ऑल्दो, 110cc के अंदर किसी भी ब्रैंड का सेगमेंट इतनी फीचर्स के सेख्यार में आपको एक अच्छा सेर्विस का पूरा 5 साल का टेन्योर मिलता है, तो मेरे कहल से यह एक भी मार्केट में बहुत अट्रैक्टिव आपका जो है प्ROड़क्ट है, और इस समय, जो हमारे क्लाइंट हैं, हमारे राइडर्स हैं, जो लोग इस समय मार्केट ऐख कर रहे हैं यह आज की तारिक में उनके लिए उनका होट सग्मेंट है और सब अच्छी बात है कि गाड़ी आपका जो है कैश और फाइनस दोने ही मोड मोड में अवैलेबल है और आशान किस्तों में और आसान एमाई फीचर के साथ और आसान लो डाउंटेमेंट के साथ यह ग सिविल बेस पे होती है बट फिर भी इस गाड़ी के लिए मिनियम डाउंटेमेंट जो है आपका वह तक्रीबन तक्रीबन जो क्लाइंट पे करता है वह तक्रीबन तक्रीबन आपका इन बिट्वीन 8000 तो 9-10,000 जो की राड़र पे कर सकता है अपने हाप में और इसके अपा जैनल को और आप सभी को बता दूं ब्रैंड न्यू गाड़ी भी आप लेकर जा सकते हैं सरफ और सरफ 8-10,000 पे डाउंट देके जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं यूजड का यूजड का भी वीडियो बनाता रहता हूं तो वहां पर भी आप देखते हो कि 8-10,000 पे डाउ झाल